प्रिया चात्रों चात्राओ आद्रणे अभिभावकन और आद्रणे अध्यापकन जैसे कि हम पीछे की समय में 10 दिसंबर 2020 को और 22 दिसंबर 2020 को और उसे भी पहले हम लगतार संबाद करते रहे हैं और आपकी कई मेल मुझे मिले हैं और आपने लगतार ये चाहे कि कब और कैस सारे सुझाओ हमारे सिक्सा संबाद में मुझे मिलते रहे हैं और मुझे इस बात की खुशी है कि इस दुनिया की कोरोना काल की जो सबसे बड़ी महामारी और इस संकट के दोरान वी जिस तरीके से आप लोगों ने स्वैम को तयार किया है चात्र चात्राओं को मदद के लि अपने बच्चों के मदद की है मैं विशेश करके अध्यापक गर्ण के प्रति और अभिभावकों के प्रति बहुत आबारी हूँ कि जब पूरी दुनिया एक एक वर्स पीछे अपने पर्ठेक्रमों को ले गई अपने सत्र को ले गई ऐसे अवसर पर हमने अपने बच्च का साल खराब नहीं होने दिया और बहुत सक्रियता सजगता और सुरक्षा आपको साथ लेकर के हम लोगों ने परिक्षाएं भी कराई हैं और एक वर्ष पूरी तरीके से बचाया है बच्चों का और चात्रों ने भी जिस मनोबल से काम किया है और बड़े धैरे के साथ बहुत अध्भुत उदार है क्योंकि देश का सामर्थ देखा जाए तो एक हजार से अधिक विश्व विद्याले हैं और पैंतालिस-पचास हजार डिग्री कॉलेज हैं जहां एक करोर दस लाक अध्यापक फों और जहां पंदर सोलो लाक स्कूल हों और चात्र चात्रों की टुटल संख्याइती देखें तो मैं बार-बार कहता हूँ कि अमेरिका की कुल जन संख्या से भी अधिक 33 करोर हमारे चात्र चात्रे हों और जो दुनिया का स्बस्री बड़ा लोगतांत्रिक देश इंतोस्तान और कोबिट की महामारी के संकट में भी पूरी ताकत के साथ ह यसोस्तु पुर्धान मनति जी के यसमस्तु नेत्त तो में जिस तरीके से हर चुनौती का मुकाबला देश के लोगों ने किया तो मेरी चात्र चात्रों आप गी पीछे नहीं रहें मेरे अफिफाग भी पीच्म रहें हैं और मेरे अध्यापप्त तो योधा बनकर के साम्न रहे हैं तो मैं समझता हूं कि हमने बच्चों को इस बीच ऑनलाइन पड़ाया भी है उनके परिक्षाइं भी करवाई हैं रेजल्ट भी दिया और आप हम आगे की इस सत्र की तैयारियों में जुटे हुई हैं और डिजिटल इंडिया जो हमारे देश के प्रधानन्ति का विजन को क्रियानमित के धर्ति पर मैं समझता हूं कि 33 करोड चात्र चात्राओं को और लेंड पर लाना दुनिया सोच भी नहीं सकती है हां अभी कुछ चात्र चात्रा ऐसे हैं जिनके पास इसमार्ट टालेफोन नहीं है जहां नेट की स्विदा नहीं है लेकिन हमने उनको भी बंचितनी रखा हम टली विजन के माधियम से रेडियो के माधियम से सामुदाइक रेडियो के माधियम से और जैसे की वन नेशन वन डिजिटल प्लेटफॉर्म के हमने बात की थी और वन क्लास वन चैनल की बात की थी और हमारे स्वेम प्रभा के 32 चैनल जो 24 गंटे हमा दिक्षा पर नहीं आ सके हैं उसके कारण उनको दिक्कत भी मोबाइल में नहीं उसको पा सके हैं उनको भिन-भिन तरीकी से हम लोगों ने किया लेकर मुझे इस बात को खुशी इस बात की खुशी है और एक कहते हुए मुझे गर्वी मैसूस होता है कि हिंदुस्तान की सक्सन कुम दिक जो गत्विद्य हैं आप वह पूरी ताकत के साथ खड़ी रही हैं चर्मराई नहीं है कभी हमने पाठक्रम को कम किया लगाता राम सेक्ष्ण कालेंडर को जारी करते रहे हम चात्रों से सीधा संबाद करते रहे हम अभिवाब कों से संबाद करते रहे हम लेके कि 24 गंटे में से 20-20 गंटा 18-18 गंटे रात और दिन काम करके और जिस तरीके से मेरे देश के 33 करोड चात्रों में से 25 करोड तक आउनलेन पर लाने में सफलता प्राप्त किये दुनिया का अधिभूत उधारन है और हमने जेई और नीट की भी परिक्षाओं को कराया और बहुत सुरक्षित तरीके से दुनिया नीट भी दुनिया की सबसे बड़ी इस कोरोणा काल की परिक्षा थी और जो बहुत ही सफलतम रहा है मैं सोचता हूं कि मनोदरपन जैसे कारेकमों को भी हमने क्यार उससे पहले जो जेई की परिक्षा के लिए जो NTA ने एप बनाया उसक्ता और लगातार कैसे करके छात्र को जो संभाव हो सकता है वो क्या-क्या-क्या-जासकता है लगता है मेरे छात्य कर रहे हैं तो आप अरफिन वरे के ओल मनोरुन जन ओल अरे चाहा वाज्चा पर ہं भी तरीके में सबसे बड़े reform के रूप में आ रही है सारे दुनियानी सुईकार मुझे खुशी है कि हमारे देश ने भी उत्सो के रूप में इस नई शिक्षानी के 2020 को सुईकार किया है मैं समझता हूँ कि आपके में जरूर है कि कब ये परिक्षान हमने पहले भी कहा था जब पहले के संबाद में कि हाँ फरवरी तक आपके कोई परिक्षान नहीं होगी क्योंकि आपकी अनिशित्ता से बनी है जनवरी और फरवरी जनवरी आ गया और पहले जनवरी फरवरी में practical भी शुरू जाते थे परिक्षाइं शुरू जाती थी तो मार्चिता को पूरी होती थी और इन प्रस्थितियों में बहुत आपसे संबाद करने के बाद और भ्यापक परमश करने के बाद अब हम लोग इस नर्णे पर पहुंचे हैं कि जो बोड की परिक्षा है हमारी वो ब भरोसा है कि हम 10 जून तक इसको पूरा कर सकेंगे और समय पर ही हम लोग कोशिश करेंगे कि हम समय पर उसके बाद कौपियों का दिदिक्षान कराएंगे और समय पर आपका रिजल्ट भी हम तयार करके करना चाहेंगे और परिणामों को गुशना 15 जुलाई तक कर देनी चा शुब कामना आप पुरी थाकत के साथ और बहुत आत्मबल के साथ विना किसी दनाओ के आप परिख्षा की तयारी में चुटेंगे वक्त भी हमारे पास है और आपको पाठेक्रम भी बहुत अच्छा आ रहा है और सीबीसी ने वैसे भी इन प्रस्तितियों में 30 प्रतिश् हुए हैं और पूरी पूरा तंत्र वो आपके साथ जुड़ा हुआ है तो मुझे भरोसा है कि जो 4 मई से होने वाली जो पूर्ड की परिक्षा हैं उनके लिए आप बहुत मनों बल्द से तयारी करेंगे और पूरी ताकत के साथ और रिना किसी संकोच के आप आपने परिक् अद्रभग हाँ 25-26 देशों में जो cbsc के स्कूल चल रहे हैं दुनिया के इन 25 देशों में रहने वाले चात्र चात्रे में ये मेरी बात को सुन रहे हैं तो उनको कोई चिंदा करने की ज़रूत नहीं है उनके भी हर समाधान को करने की हम कोशिश कर रहे हैं मेरे पिरे चात्र चात्र हो 2020 बहुत यूधा की तरह आपने इस 2020 को आप विदाई दे रहे हैं और मैं नए वर्ष की जो पूरु संध्या पर मैं आपको शुप कामना देने के लिए आपके बीच आया हूँ और नई तित्यों की घुष्णा की आने वाले साल में हम इन तित्यों का भी स्वागत करना चाहते हैं आप सभी चात्र चात्रा हैं बहुत मनवयोग के साथ बीना किसी तनाव के अपनी परिक्षाओं को देंगे मैं आपके अभिभावकों को और आपके अध्यापगन को एक बार फिर अभिनंदन करता हूं और आपको शुप कामना देता हूं